क्या होगा अगर बहुत सारी छोटी छोटी मचलियों के उपर खौलता होगा लावा डाल दिया जाए तो चलो इसके लिए सबसे पहले लावा तयार कर लेते हैं लावा तयार करने के लिए छोटे-छोटे अलुमिनियम के टुकरे को एक कंटेनर में जमा कर लिया जाता है। और इस कंटेनर को इस तरह के भटी में डाल कर भटी को ओन कर दिया जाता है। तो जब तक लावा तयार हो रहा है तब तक चलो फिस को भी रेडी कर लिया जाए। तो पेस हैं हमारे सामने expired fishes यानि की मरी हुई मचलियां। क्योंकि यार जिंदा मचलियों के साथ इस तरह का experiment बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अब इन मचलियों के उपर नमक और मसालों को भी डाल दिये जाता है ताकि जब लावा डालने के बाद ये पक जाये तो इसे खाया भी जा सके। तो अब बार ये final experiment की यानि मचलियों के उपर लावा डालने के बाद क्या होने वाला है। आप देख सकते हैं लावा डालते ही मचलिया कुछी सेकेन में पक जाती है। विससे आप मचलि खाते हो या नहीं कमेंट में जरूर बताना।